हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी अच्छे ही होंगे। मुबारक हो आप सभी स्टूडेंट्स को, कॉन्ग्रेचुलेशन कि आप लोगों ने इतना स्ट्रगल किया, इतना पेशेंस रखा आप लोगों ने। और जो लोग भी बीएड, एमएड, B.P.Ed या M.P.Ed करना चाह रहे थे 2024-26 सेशन में, 2024-26 सेशन में, तो वो लोग इतना जो वेट कर रहे थे, तो इंतजार की घड़ी खत्म हो चुकी है। अब देखिए, मैंने आप लोगों को बताया था कि देखिए आप, मैं भी, मैं, मैंने भी बहुत बार jceb बोर्ड से कंसल्ट किया, लेकिन बार बार मैं स्टूडेंट बनकर ही पूछता था। बट उन लोग को मुझे लग रहा है कि डाउट भी होता होगा, क्योंकि एक ही नंबर से बार बार मैं सेम चीज़ अलग अलग तरीके से मैं पूछता था। बट फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, मैंने हमेशा स्टूडेंट ही बताया कि सर बहुत परेशान है सर, जल्दी से counselling हो जाता तो अच्छा रहता। तो चलिए फाइनली, फाइनली हम, मैंने बोला भी था कि जुलाई में हम लोग का हो जाएगा। तो देखिए, जो counselling प्रोसेस है, पहला राउंड का बीएड का या फिर B.P.Ed का, एमएड का या M.P.Ed का जो फर्स्ट राउंड का counselling है, ये 18 जुलाई 2024 से स्टार्ट हो जाएगा और कब तक चलेगा तो 25 तारीख तक चलेगा, ठीक है। 18 जुलाई 2024 से आप लोग का counselling स्टार्ट हो जाएगा और counselling 25 जुलाई तक चलेगा। 18 से 25 जुलाई 8 दिन होता है, ठीक है। इसके बाद आप लोग जो भी कॉलेज आप सेलेक्ट करेंगे, पूरे झारखंड में जितना भी कॉलेज है, लगभग लगभग 136 बीएड कॉलेज है, लगभग 13,600 लगभग सीट है पूरे झारखंड में। बट इस बार लगभग 49,000 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया है। देखिए लगभग देखा जाए तो 50,000 के आसपास, लगभग 40,000 के आसपास इसमें से बीएड के हैं, बाकी अदर के हैं। तो 40 से 50,000 टोटल बच्चों ने एग्जाम दिया है, इस एंट्रेंस एग्जाम को दिया है। बट सीट बहुत ज़्यादा है नहीं, साढ़े तेरह या चौदह हज़ार इस तरह का बोल सकते हैं, 13,600 के आसपास में सीट बहुत कम है। तो जिनका भी रैंक अच्छा नहीं है, लो है, ठीक है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप लोग कहीं ना कहीं आप लोग ओपन राउंड के लिए आप लोग अभी से ही आप लोग कोशिश कीजिएगा कि कहीं ना कहीं आपका हो जाए, क्योंकि सीट फुल हो जाएगा तो फिर नहीं हो पाएगा। तो ठीक है, आप लोग टेंशन मत लीजिए, जो भी जिस तरह से भी हो पाएगा, मेरे, मेरा जैसा भी सपोर्ट हो पाएगा मैं अपने लेवल से आप लोग के लिए जरूर करूंगा। तो चलिए एक बार डिटेल में देख लेते हैं। आप लोग बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, खास करके, आ, खास करके जो भी, जो भी गर्ल्स हैं या फिर बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो गांव देहात में रहते हैं, जिनको किसी भी तरह का कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाता है, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए। jceb बोर्ड का जो भी अपडेट होगा जे बीएड से रिलेटेड, ठीक है, जो भी अपडेट होगा मैं आप लोग को जरूर आप लोग को दूंगा, ठीक है। और चलिए यहाँ पर आगे हम लोग देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है। देखिए B.P.Ed M.P.Ed कोर्स के लिए या बीएड एमएड कोर्स के लिए लिखा हुआ है कि शैक्षणिक सत्र 2024-26 के जो 2024-26 में आप लोग एडमिशन लेने वाले हैं, उसका जो प्रथम चक्र जो फर्स्ट राउंड counselling है, ऑनलाइन साक्षात्कार से संबंधित इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर काफ़ी डिटेल में लिखा हुआ है सारा चीज़। तो मैं यहाँ से मैं देख लेता हूँ। लिखा हुआ है कि अभ्यर्थियों द्वारा संस्थान संस्थानों में अपनी प्राथमिकता के अनुसार परिषद के वेबसाइट पर उपलब्ध online counselling for admission in BEd, MEd, BPEd, MPEd 2024 link में क्लिक कर दिए गए, क्लिक करके उसका दिशा निर्देशों का अनुसरण करते हुए विकल्पों को भरा जाना है। विकल्पों को चयन करने की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं है। अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि सीटों के आवंटन हेतु अधिक से अधिक विकल्पों का चयन करें। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि पूरे झारखंड में जितने भी जितना भी यूनिवर्सिटी है, जैसे कि रांची यूनिवर्सिटी हो गया, विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हो गया, विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी हो गया, या फिर कोल्हान हो गया, या सिद्धू कानू यूनिवर्सिटी हो गया, ठीक है, या फिर रामचंद्र चंद्रवंशी यूनिवर्सिटी हो गई, या फिर कोई भी यूनिवर्सिटी है, साईनाथ यूनिवर्सिटी है, राधा गोविंद यूनिवर्सिटी है, नेताजी सुभाष यूनिवर्सिटी है, ठीक है, कोई भी यूनिवर्सिटी है पूरे झारखंड में, चाहे कहीं का भी हो, किसी भी पूरे राज्य का कोई भी कॉलेज हो, तो आप उसके कॉलेज आप उसके कॉलेज को सेलेक्ट कर सकते हैं counselling में, चाहे फर्स्ट राउंड counselling हो, सेकंड राउंड counselling हो। टोटल चार राउंड का counselling होता है। एक counselling में लगभग पंद्रह दिन का टाइम लग जाता है, पंद्रह से बीस दिन का टाइम एक counselling को खत्म होने में लगता है प्रोसेस को, ठीक है। तो आप लोग इसका जो होम पेज है, jceceb बोर्ड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, उसमें जाकर उसका जो होम पेज है वहां पर आप लोग जा सकते हैं और डाउनलोड कॉलम में जाकर वहां डाउनलोड में क्लिक कीजिएगा तो आप लोग को सारा चीज़ पता चलेगा कि किस किस तरह का सारा चीज़ यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो फी पेमेंट है, शॉर्ट में मैं बता रहा हूँ आप लोग को। इसके बाद कल से counselling Start हो जाएगा 18 जुलाई से। 18 जुलाई से आप लोग का counselling Start हो जाएगा, ठीक है। 18 से 25 तारीख तक होगा। पूरे झारखंड में कोई भी स्टूडेंट हो, किसी भी तरह का कोई भी दिक्कत होगा, ठीक है, तो आप लोग के फैमिली मेंबर के ही जैसा हूँ मैं हूँ, मैं आपके एक तरह से आपके घर का ही मेंबर के जैसा हूँ, अपने से दूर मुझे मत समझिएगा, ठीक है। किसी भी तरह का कोई भी दिक्कत होगा तो आप लोग कंसल्ट कीजिएगा, ठीक है। अभी मैं भी अपना जो हायर स्टडी है उसके लिए मैं भी अभी बिजी हूँ अपना पढ़ाई के लिए, तो मैं भी बिजी हूँ और बहुत सारा अभी आगे का प्लानिंग है बहुत सारा चीज़, तो मैं भी थोड़ा बिजी अभी हूँ फिलहाल में और बिजी रहता हूँ। तो आप लोग चाहें तो सबसे पहले कोशिश करेंगे कि मेरा जो टेलीग्राम ग्रुप है, ठीक है, मेरा जो यूट्यूब चैनल है, इसमें मैंने लिंक दे दिया है टेलीग्राम का, टेलीग्राम को आप लोग ज्वाइन कर जाइएगा। इसमें बहुत से चार पाँच सौ बच्चे होंगे, जुड़ जाइएगा और उसमें किसी भी तरह का कोई इन्फॉर्मेशन होगा तो आप मैसेज कीजिएगा, मैं भी रिप्लाई करूंगा। बाकी जो बच्चे हैं वो भी बहुत कोऑपरेट करेंगे, आपको रिप्लाई करेंगे। उसमें जाकर पर्सनली भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आप लोगों को रिप्लाई करूंगा। फ्री होने पर आप लोगों को जरूर कॉल पे बात भी कर लूंगा, मैं अपना नंबर भी दे दूंगा यदि आप लोग को जरूरत पड़ेगा तो, ठीक है। बट सबसे पहले कोशिश कीजिएगा मैसेज करने का, और उसके बाद फिर जैसा होगा। और रांची के जो लोग हैं खास करके मेरे से मिल भी सकते हैं, पर्सनली भी मिल के किसी भी तरह का कोई भी सजेशन ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो counselling जो Start होगा 18 से 25 तारीख तक हो जाएगा। फर्स्ट राउंड का counselling 18 से 25 जुलाई चलेगा, ठीक है। तो इसमें क्या है, देखिए यहाँ पर फी भी लगेगा counselling में, जित, जितना बार counselling आप करेंगे बार बार counselling करके आपको उसमें फी देना पड़ेगा। तो general E W S B C one और B C B C to के जो कैंडिडेट होंगे उनको चार सौ रुपया का फी लगेगा, ठीक है, counselling में। और एस सी एस टी या फिर female candidate of all categories, किसी भी कैटेगरी के जो फीमेल कैंडिडेट है, लड़कियां हैं उनको, या फिर एस सी कैटेगरी के पर्सन या फिर एस टी कैटेगरी के जो पर्सन है उनको ढाई सौ रुपये का यहाँ पर आप लोग को फी लगेगा, किसका, counselling प्रोसेस करवाने का, ठीक है। अब चलिए यहाँ पर देखते हैं कि लिखा हुआ है कि time schedule for round one, first round का जो counselling Start हो चुका है काउंसलिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम लोग मतलब अपने आ, अपना सीएमएल रैंक के अकॉर्डिंग कॉलेज को हम लोग चूज करते हैं और उसमें सबमिट कर देते हैं कि कौन कौन सा कॉलेज मुझे चाहिए, किस तरह का कॉलेज मुझे मिल सकता है या मेरा कौन सा कॉलेज मन है, ठीक है। हम लोग जो अप्लाई करके सबमिट कर देते हैं। इसके बाद जैसे भी बोर्ड के पास ये रिकॉर्ड चला जाता है कि किस का, का कैटेगरी रैंक किसका कितना है, सीएमएल रैंक कितना है और उसने किस किस तरह के कॉलेज को प्रेफरेंस में रखा है, उसमें से कौन सा कॉलेज है जो कि उसको मिलने के लायक है, उसी कॉलेज को, उस पर्टिकुलर कॉलेज को कितना सीएमएल रैंक वाले स्टूडेंट ने, किस किस स्टूडेंट ने उस कॉलेज को सेलेक्ट किया है एडमिशन लेने के लिए, ये सब सारा चीज़ एक कंप्यूटराइज सिस्टम में सारा चीज़ चेक किया जाता है और सीएमएल रैंक और कैटेगरी रैंक के अकॉर्डिंग ही स्टूडेंट को कॉलेज मिलता है। कॉलेज जब मिल जाता है स्टूडेंट को तो अलॉटमेंट लेटर दिया जाता है, ठीक है, अलॉटमेंट लेटर दिया जाता है। अलॉटमेंट लेटर लेने के बाद कॉलेज में जो अलॉटमेंट लेटर में आपका सारा डिटेल और आपको कॉलेज को कौन सा कॉलेज आपको मिल मिल गया है एडमिशन लेने के लिए, आपको परमिशन जैसे भी बोर्ड ने दे दिया है, वहां पर एक फिक्स डेट होगा, वहां पर जाकर सारा जो डॉक्यूमेंट है एजुकेशन क्वालिफिकेशन का है, मैट्रिक से लेकर ग्रेजुएशन या फिर पीजी तक का जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, इसके बाद रेसिडेंशियल और कास्ट सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है, आधार कार्ड का जेरोक्स जाना लेकर जाना है और कॉलेज का जो डिग्री सर्टिफिकेट या फिर प्रोविजनल ये सब है, जो जो डिग्री आपके पास है वो सारा चीज़ लेकर जाना है। इनकम सर्टिफिकेट अभी जरूरत नहीं पड़ेगा। इनकम सर्टिफिकेट जब यदि आप कैटेगरी के हैं, एस सी एस टी या ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं और जब स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल होगा ई कल्याण पोर्टल के थ्रू, उस समय आपको इनकम सर्टिफिकेट चाहिए। इनकम सर्टिफिकेट छः महीने के अंदर का होना चाहिए। रेसिडेंशियल और कास्ट सर्टिफिकेट कोशिश कीजिएगा कि दो चार पाँच साल के अंदर का हो मैक्सिमम तो अच्छा है, और ज़्यादा अच्छा रहेगा एक दो साल के अंदर का हो। किसी का यदि 2018-19 का है, 20 का है रेसिडेंशियल और कास्ट तो भी चल सकता है, ठीक है। कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट है जो आपके पास फिलहाल यदि नहीं है सपोज, तब भी आप कॉलेज को रिक्वेस्ट कीजिएगा तो एडमिशन आपका हो जाएगा और आप कुछ दिन टाइम मांग लीजिएगा, बाकी डॉक्यूमेंट आपको मिल जाएगा। जिन जो भी स्टूडेंट है किसी भी कॉलेज से कोई डॉक्यूमेंट नहीं निकाले हैं तो अभी भी आपके पास टाइम है, आप अपनी यूनिवर्सिटी जाइए, कॉलेज जाइए और जहां से भी आपको डॉक्यूमेंट आपको मिलता है, आपका जो सर्टिफिकेट है वो सर्टिफिकेट सारा निकाल लीजिए, क्योंकि एडमिशन में आपको ये सब जरूरत पड़ेगा, ठीक है। बाकी किस तरह का कोई दिक्कत होगा तो फिर मेरे से कंसल्ट में रहिएगा, मैं आपको गाइड करता ही रहूंगा। पिछले अभी दो तीन सालों से मैं लगातार मैं झारखंड में बीएड का एडमिशन के रिगार्डिंग मैं बच्चों को गाइड करता हूं और मैं बहुत अपने आप अपने आप को मैं लकी समझता हूं कि इस तरह का एक मौका बच्चों ने मुझे दिया। स्टूडेंट नहीं रहते तो मैं किसको गाइड कर पाता। तो आप लोगों को बहुत बहुत वंस अगेन thanks करता हूं कि आप लोग हैं तभी मैं हूं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं कि स्टार्टिंग डेट ऑफ ऑनलाइन देखिए क्या लिखा हुआ है, 18 जुलाई। देख सकते हैं यहाँ पर 18 जुलाई है। कब तक काउंसलिंग कर सकते हैं, 25 जुलाई। देखिए 25 जुलाई लिखा हुआ है, ठीक। इसके बाद editing in field up choices, मान लीजिए आपको कोई भी कॉलेज हटाना हो या कोई कॉलेज आपको जोड़ना हो तो उसके लिए uh, कब से कब तक है, तो 26 और 27, 26 और 27 को आप 26 तारीख और 27 जुलाई को, ये दो दिन है जिसमें आप कोई भी कॉलेज को ऐड कर सकते हैं जो छूट गया होगा, या कोई कॉलेज को मन है कि आपको हटाना है कि वो घर से बहुत दूर है या फीस उसका ज़्यादा है या कुछ कुछ लोग मना कर रहे हैं कि उस कॉलेज वो कॉलेज सही नहीं है या बहुत सारा चीज़ हो सकता है, तो आप उसको हटा सकते हैं या ऐड कर सकते हैं छब्बीस और सत्ताईस जुलाई को। तो काउंसलिंग अठारह से पच्चीस जुलाई तक हो जाएगा, आप लोग का फर्स्ट राउंड का अप्लाई कर दीजिएगा।
आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो आप इंटरनेट कैफ़े चले जाइएगा और कैफ़े जाकर आप फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। जो लोग भी रांची में खास करके कांटा टोली एरिया के आसपास में रहते होंगे तो कांटा टोली चौक के पास एक मार्केट है, कादरी कॉम्प्लेक्स नाम है, वहाँ पर मेरे कज़न का इंटरनेट कैफ़े है, समीर भाई नाम है उनका, और कैफ़े का नाम है टॉप पॉइंट इंटरनेट कैफ़े। उस कैफ़े में आप जाइएगा तो किसी भी तरह का आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मेरा एक्सपीरियंस है इतने सालों का, आज तक कोई भी बच्चा को वहाँ पर किसी तरह का कोई फॉर्म ना ही कुछ रिजेक्ट हुआ है, ना ही कुछ पेंडिंग में हुआ है, या फॉर्म भरने में किस तरह का मिस्टेक हुआ है। जैसे क्या आप झारखंड से आपने ग्रेजुएशन किया है तो यदि आपने किया है तब भी गलती से नो हो जाता है, नहीं किया है तब भी गलती से यस हो जाता है, ओबीसी के जगह एस सी एस टी हो जाता है, बी सी वन की जगह B C two form fill up में हो जाता है, नाम की जगह मिस्टेक हो जाता है, डेट ऑफ बर्थ में मिस्टेक हो जाता है। तो मैं, मेरा ये एक्सपीरियंस है कि समीर भाई जो है इतना एक्सपर्ट है कि बहुत बारीकी से, बहुत ही पेशेंस के साथ स्टूडेंट के फॉर्म को फिल करते हैं। तो कांटा टोली के एरिया के आसपास में आप रहते होंगे कहीं तो आप जरूर टॉप पॉइंट इंटरनेट कैफे जाइएगा और वहाँ पर आपका सारा काम हो जाएगा और बहुत ही रिजनेबल आपको चार्ज वहाँ पर दिया जाएगा। आप मेरा नाम भी वहाँ पर बता सकते हैं, ठीक है। तो 18 से 25 आपका Online Counselling हो जाएगा। 26 और 27 तारीख को आप एडिटिंग कर लीजिएगा, कोई भी कॉलेज हटाना है या जोड़ना है। लेकिन फिर उसके बाद एडिट करने के बाद, हाँ, जब भी फॉर्म फिलअप करेंगे तो उसको लॉक कर लीजिएगा, ठीक है। लॉक कर दीजिएगा, सभी कॉलेज को सेलेक्ट करके लॉक का ऑप्शन आएगा, कॉलेज लॉक कर लीजिएगा, मतलब वो आपका लॉक हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद एडिटिंग वाले ऑप्शन में एडिट, एडिट का एक ऑप्शन आएगा, ठीक है, अनलॉक का ऑप्शन आएगा, अनलॉक को क्लिक कीजिएगा तो फिर से वो खुल जाएगा। अनलॉक करने के बाद जो भी कॉलेज हटाना है या जोड़ना है उसको जोड़ने के बाद या हटाने के बाद फिर से आप उसको लॉक कर दीजिएगा। लॉक करने के बाद सबमिट हो जाएगा। तो 27 तारीख के बाद फिर वो ओपन नहीं होगा, 27 के बाद फिर चेंजेज नहीं होगा। इसके बाद अलॉटमेंट लेटर आपको jceb बोर्ड का उसमें एक अलग अलग जो टैब बना हुआ है jceb बोर्ड का ऑफिशियल साइट में, उसमें एक ऑप्शन होगा सीट अलॉटमेंट का या अलॉटमेंट लेटर का एक ऑप्शन होगा। उसमें जब जाइएगा तो आपको अलॉटमेंट लेटर आपको मिल जाएगा। वहां पर आप देख सकते हैं, यदि कोई कॉलेज आपको मिल गया है तो वहां पर लिखा रहेगा congratulation you have been given this college, या फिर this college has been allotted to you for to take admission in the B Ed या फिर M Ed M P Ed इस तरह का कोर्सेज में। और नहीं मिला है तो लिखा रहेगा sorry try in the next round, इस तरह करके uh, आपको लिखा हुआ रहेगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन कब तक होगा, तो 31 जुलाई से लेकर 7 अगस्त तक, ठीक है, यानी 8 दिन का टाइम दिया जाएगा। काउंसलिंग में भी 8 दिन का टाइम मिल रहा है काउंसलिंग करने का, और एडमिशन लेने में भी आपको 8 दिन का टाइम मिलेगा, ठीक है। और सारा डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, बाकी और कुछ दिक्कत होगा तो मैं फिर आप लोग को गाइड करूंगा, टेंशन नहीं लीजिएगा, ठीक है। सब कुछ ठीक होगा। हम लोग बोले थे ना, मैं, मैंने आप लोगों को बोला था कि पेशेंस रखिए, मैंने बोला था कि बहुत जल्द हो जाएगा, जुलाई में ही होगा। तो देखिए 18 जुलाई से स्टार्ट हो चुका है, ठीक। जिनका रिजल्ट नहीं आया होगा, मार्कशीट नहीं मिला होगा ग्रेजुएशन का, वो लोग थोड़ा सा रुक जाइए, अभी चौथा राउंड होने में अभी टाइम लगेगा। चौथे राउंड के बाद ओपन राउंड भी होगा, तब तक आपका रिजल्ट आ ही जाएगा। बाकी आ, आ, अच्छा, जो लोग, जो लोग किसी तरह का जैसे क्लास नहीं कर पाएंगे या फिर बहुत कम क्लास कर पाएंगे, थोड़ा नॉन अटेंडिंग वाला कॉलेज चाहिए तो आप कंसल्ट कीजिएगा, मैं आपको अलग-अलग जगह से आपको गाइड करूंगा कि कहाँ किस तरह का कॉलेज है जहाँ लेना अच्छा रहेगा। घर के आसपास का ही कॉलेज आप लीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है।
और हाँ ये सब है, ठीक है। फिर वीडियो को मैं यहाँ पर एंड करता हूँ। एक दूसरे को बता दीजिएगा कि कल से Naseem Ansari Sir ने वीडियो बनाया है। आप में से बहुत से स्टूडेंट ने कहा था कि सर वीडियो जरूर बनाइएगा, सर आपके वीडियो का इंतजार रहता है। Thank you everyone for your love and support. इसको देख लीजिए और counselling के लिए स्टार्ट कीजिए। जिनका रैंक पंद्रह हज़ार से ज़्यादा है, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार इस तरह का रैंक है, वो लोग पहला राउंड में counselling मत कीजिएगा, ठीक है, मेरे से कंसल्ट में रहिएगा। दूसरे या तीसरे राउंड में कीजिएगा। जिनका रैंक अच्छा नहीं है, दूसरा या तीसरा राउंड से शुरू कीजिएगा। जब भी counselling कीजिएगा बार बार आपको पैसा लगेगा, ठीक है, अमाउंट लगेगा। Okay, thank you everyone, God bless you.